अब बात करते हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में शुरू हुई netweb technologies की। करीब चौदह हजार करोड़ रुपए के मार्केट कैप वाली Netweb Tech enterprise storage system, data centre servers, high end computing solutions के लिए सॉफ्टवेयर और सर्विसेज प्रदान करती है। अब कंपनी के तीन सुपर कंप्यूटर दुनिया के टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स में 11 बार चुने गए हैं। अब नतीजों पर फोकस करते हैं तो आय में डेढ़ सौ प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज हुई है। मुनाफा देखें तो 200% से ज्यादा बढ़ा है। हाँ, मार्जिन पे दबाव जरूर देखने को मिला है। तो नतीजों के महत्वपूर्ण ट्रिगर्स कौन से हैं, आगे आ, कंपनी को लेकर आ, किस तरह का ग्रोथ आउटलुक है, मौजूदा ट्रेंड कैसा है, सब पर हम विस्तार से बात करेंगे। विदाउट फर्दर डिले जोड़ते हैं कंपनी के CMD संजय लोढ़ा जी को। Mister Lodha sir, good afternoon, बहुत स्वागत है आपका Zee Business पे। सर सबसे पहले बधाई, शानदार नंबर्स, क्वार्टरली नंबर्स पेश किए हैं। क्या ड्राइविंग फैक्टर्स रहे हैं सर जो आपकी रेवेन्यू में इस तरह की स्ट्रेंथ देखने को मिली है, और आगे का आउटलुक क्या है सर इस वित्त वर्ष के लिए?
देखिए, ऐसा है, मैं शुरू से ही बोलता आया हूँ बेसिकली जो भी कि हमारा 30-35% का ग्रोथ CAGR पे हम ग्रो करेंगे। आप देखेंगे तो लास्ट तीन साल से वैसे ही ग्रोथ ट्रेजेक्टरी हमारी रही है। और अगर आप देखोगे तो हमारे ऑर्डर बुक को जैसे 400 करोड़ से ऊपर का हमारा ऑर्डर बुक मार्च में था, अभी भी मतलब इतना होने के बाद भी still we are maintaining that kind of a situation there. तो ओवरऑल देखेंगे तो हमारे को जो जिस सेगमेंट्स पे हम काम कर रहे हैं सारे के सारे अच्छे सेगमेंट्स हैं, काफी फोकस्ड और निश सेगमेंट पे हम काम करते हैं, जैसे सुपर कंप्यूटिंग है और दूसरा जैसे कि प्राइमरली जैसे प्राइवेट क्लाउड HCI, आपको पता डेटा सेंटर का मार्केट इस समय कितना जोर ग्रो कर रहा है। आज तक इंडिया में इतना डेटा सेंटर का ट्रैक्शन कभी नहीं देखा गया है। आज से दो चार साल पहले तो ये था कि डेटा सेंटर वाले डेटा सेंटर में स्पेस के लिए लोग घूमते रहते थे, लेकिन अभी सिचुएशन ये है कि डेटा सेंटर में स्पेस अवेलेबल नहीं है, तो प्राइवेट क्लाउड का अडॉप्शन बहुत मैसिवली हो रहा है। तीसरा है कि एआई, देखिए अगर आप देखोगे हमारे नतीजों में इस बार जो मेन निकल के आया है, जैसे सात परसेंट के लगभग हमारा लास्ट टाइम एआई में हमारा टोटल शेयर था, इस बार हमारे Total Revenue में करीब पंद्रह परसेंट के लगभग का शेयर हो गया है, विच इज सब्सटैंशियल. तो कारण क्या है, एक तो एआई के अंदर, बिकॉज कारण क्या है, हमारे हम अपना हार्डवेयर डिजाइन करते हैं, अपने हार्डवेयर मैन्युफैक्चर करते हैं और हमारा अपना सॉफ्टवेयर स्टैक है, तो end to end complete solution पे काम करते हैं हम, इसीलिए हम अपना निश बना पाते हैं और अपने आप को मतलब कि अपने अपने सॉल्यूशंस अपने यूजर्स को दे पाते हैं और यूजर्स जो है हमारे हमारे से अटैच रहते हैं और हमारे हमारे ऊपर देखते हैं। तो देखेंगे तो बेसिकली मैं इसी तरीके से इसी तरह का जो तीस पैंतीस परसेंट का लगभग का ग्रोथ जो CAGR का जो मैं प्रिडिक्ट कर रहा हूँ, we are very very confident to maintaining that. और एआई के अंदर और जो डेटा सेंटर के अंदर जिस तरह का जो हमारे को जो बूम दिख रहा है, definitely that will benefit us.
Sir ये जो एआई सिस्टम्स आपके वर्टिकल कंट्रीब्यूशन में आपने तो वैसे बता दिया कि बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा है, गोइंग फॉरवर्ड इसका शेयर बढ़ता हुआ दिख रहा है, अगर इस वित्त वर्ष के लिए लिए तो कोई टारगेट आप देख रहे हैं इस पर्टिकुलर वर्टिकल के लिए?
अगर पूरे साल का देखेंगे, पिछले साल मैम करीब करीब ये बढ़ के करीब 11% पे था। हमने ऐसा इंडिकेटर दिया था और मतलब ऐसा गाइडेंस दिया था कि हम पूरे साल में इसको 15% तक पहुंचा देंगे। तो बेसिकली देखिए, इस क्वार्टर में आप ऑलरेडी देख रहे हैं और हमारा वैसे भी क्या होता है, हमारा ये जो पहला जो, जो पहला क्वार्टर होता है ये one of the slowest quarter होता है, बिकॉज सारा का सारा कैपिटल केपेक्स परचेज होता है। तो बेसिकली ये क्वार्टर हमारे लिए काफी मतलब कि हमारा सबसे स्लोएस्ट क्वार्टर होता है। और बेसिकली एच वन हमारा one third of the revenue होता है और एच टू जो हमारा two third of the revenue होता है। तो फिर भी हम, हम हमारा इंडिकेशन यही रहेगा करीब 15 से 16% का टोटल एआई के अंदर रहेगा, बिकॉज हमारे दूसरा प्राइवेट क्लाउड का जो बिजनेस है, चाहे सुपर कंप्यूटिंग का जो बिजनेस है, वो भी काफी ग्रो कर रहा है। तो उस कंडीशन में आई थिंक 15 से 16% पूरे साल के अंदर हम सोचते हैं कि हमारा एआई का रेवेन्यू रहेगा।
वेरी वेल। अच्छा sir, higher education and research industry, इसका आपके रेवेन्यू में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। uh, कब तक लगता है सर ये जो जिस इंडस्ट्री से ये जिस तरह का कंट्रीब्यूशन है ये बाकी इंडस्ट्रीज को बैलेंस आउट करता हुआ दिखाई देगा, इस पर थोड़ी रोशनी डालेंगे?
मैम ऐसा अगर आप देखेंगे ओवरऑल क्या है कि देखिए हमारा करीब 50% गवर्नमेंट में आता है और एच, हमारा हायर एजुकेशन रिसर्च भी गवर्नमेंट में होता है, वो हम गवर्नमेंट में कंसिडर करते हैं, और 50% हमारा एंटरप्राइज से आता है। इस क्वार्टर में थोड़ा सा गवर्नमेंट का शेयर ज्यादा रहा बिकॉज हमारी जैसे बिजनेस को एक क्वार्टर पे आप जज नहीं कर सकते। प्राइमरली ओवरऑल थोड़ा कम से कम एच वन एच टू भी करेंगे तो बेटर जज कर पाएंगे, बिकॉज लार्ज ऑर्डर्स होते हैं, कोई ऑर्डर किसी का सरकार का ज्यादा बड़ा आ गया तो ज्यादा दिख रहा है। लेकिन ओवरऑल हमारा रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन आप ईयर ऑन ईयर अगर आप देखेंगे तो 50, 55%, 50, 45, 55 के रेंज में गवर्नमेंट और एंटरप्राइज में रहा। और एंटरप्राइज में भी हम, हम लार्ज एंटरप्राइजेस से काम करते हैं, एसएमबी में हमारा बिल्कुल भी शेयर नहीं है। तो प्राइमरली देखा जाए तो लार्ज एंटरप्राइजेस हैं उनके साथ हम लोग काम करते हैं, बिकॉज हमारे सोल्यूशंस जो हैं वो बेसिकली हाईली इंटीग्रेटेड और हाई एंड कंप्यूटिंग के लिए हैं, जो उनके लिए ज्यादा ये बनता है। तो हायर एजुकेशन रिसर्च पे डेफिनेटली गवर्नमेंट का फोकस है। वी डेफिनेटली फील दैट कि बिजनेस ग्रो करेगा इसके अंदर, बिकॉज आपको पता है आज एआई के अंदर क्या अट्रैक्शन है, नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन अपनी जगह पे चल रहा है, all those things will definitely will keep on generating demand in that segment. लेकिन ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो 50-50 इंटरप्राइज और 50% गवर्नमेंट का रेशियो हमारा मेंटेन रहेगा।
अच्छा सर, आपने आप ज़रा ये बता पाएंगे कि एंटरप्राइज वर्क स्टेशन जो वर्टिकल आपने कहा कि सरकार के साथ भी यहाँ पर बड़े पैमाने पर काम हो रहा है, बड़े एंटरप्राइजेस के साथ काम करते हैं, इसका कंट्रीब्यूशन कितना रहा है सर आपके रेवेन्यू में और आगे इसको बढ़ाने पर क्या काम चल रहा है?
मैम ये basically AI systems and enterprise workstation है, ये हमारा एआई रिलेटेड ये है। जैसे मैंने पहले बताया अप्रॉक्सीमेटली ओवरऑल पूरे ये पिछले साल हमारा 7% था, इस बार बढ़ के इस क्वार्टर में 15% हुआ है। लेकिन ओवरऑल पूरे ईयर ऑन ईयर अगर आप देखेंगे तो करीब हम एक्सपेक्ट करते हैं ये 15-16% का ही कंट्रीब्यूशन रहेगा बिकॉज़ ओवरऑल हम बाकी भी सेगमेंट्स में 30% CAGR से ग्रो कर रहे हैं, तो दिस विल रिमेन दैट. और आपको पता है एनवीडिया के साथ हमारी पार्टनरशिप है, जो कि बेसिकली प्राइमरली दुनिया के बहुत कम OEMs हैं, तो we have a direct relationship with them. हम उनके सारे डिजाइन्स और आर्किटेक्चर के साथ अपने लेटेस्ट सॉल्यूशंस पुश करते हैं। आपको और ये भी पता है कि गवर्नमेंट जो है अभी ऑलरेडी इंडिया एआई मिशन लेकर के आई है, जो कि कैबिनेट अप्रूवल हो गया है, विच विल अगेन इंडिया को एआई की फैक्ट्री बनाने के ऊपर वो लोग काम कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल बहुत सही डायरेक्शन में काम है। जैसे इंडिया सॉफ्टवेयर का बेसिकली में अपना नाम पूरा कर पाया दुनिया भर में, उसी तरीके से एआई के अंदर में अगर इस तरह का अगर सरकार अगर बूस्ट करती है और इतना बड़ा, इतना बड़ा जीपीयू का इंफ्रास्ट्रक्चर लगाती है, तो डेफिनेटली जितने के जितने भी स्टार्टअप्स हैं जो आज के दिन सबसे ज्यादा स्ट्रगल करते हैं, वो कंप्यूट कैपेसिटी के लिए स्ट्रगल करते हैं, बिकॉज महंगा होता है, जीपीयूज महंगे होते हैं। तो अगर इस तरह का अगर इंफ्रास्ट्रक्चर इंडिया में प्रोवाइड होता है तो डेफिनेटली कंपनी के लिए तो अच्छा है ही है, लेकिन देश के लिए बहुत अच्छा रहेगा, बिकॉज इससे क्या होगा कि हमारी जो भी स्टार्टअप्स हैं, हमारी जो भी बेसिकली जो डेवलपमेंट वर्कफोर्स है, वो पूरे तरीके से काम कर पाएगी।
अच्छा लोढ़ा सर, हाल फिलहाल में आपकी कंपनी ने फरीदाबाद के पास एक फैसिलिटी खोली है। सर आप समझा पाएंगे हमारे दर्शकों को कि इसकी पॉसिबल जो क्षमता है, कैपेसिटी है, कैसी है और इसका रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन इस फैक्ट्री से गोइंग फॉरवर्ड आप कैसा देख रहे हैं?
मैम ऐसा है, ये देखिए इंडिया में अपने आप में बहुत काफी यूनिक फैसिलिटी है जिसकी, जिसका उद्घाटन secretary ministry of information IT, IT ने किया हिमसेल्फ, वो खुद ही थे। और बेसिकली ये अपने आप में क्या है, हम लोग देखिए पूरा मदरबोर्ड डिजाइन करते हैं और पूरा मतलब पूरा सर्वर हम लोग डिजाइन करके पूरा मैन्युफैक्चर करते हैं। ये एंड टू एंड है। जैसे क्या है कि हम अपना जैसे इंडिया में पूरे जो डुअल सॉकेट जो सर्वर्स हैं हमारे इंटेल के साथ, एएमडी, एनवीडिया सबके साथ टेक्नोलॉजी रिलेशनशिप्स हैं, उनके डिजाइन पे उनके चिपसेट्स की जो डिजाइन जो अनाउंस होती है उसके ऊपर काम करते हैं। तो ऑलरेडी हम सफायर रैपिड्स जो इंटेल का जो लेटेस्ट आर्किटेक्चर है उसके ऊपर बहुत सारे लेटेस्ट आर्किटेक्चर के सर्वर्स बना रहे हैं। एएमडी का जो लेटेस्ट आर्किटेक्चर है जेनोवा उसके ऊपर बना रहे हैं। एनवीडिया का जो लेटेस्ट आर्किटेक्चर है जो बेसिकली ग्रेस के ऊपर है उसके ऊपर बना रहे हैं। तो ये सारा का सारा जो है हम लोग इंडिया में पूरा का पूरा मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं मैम। तो ये अगर देखा जाए तो ये पूरी फैसिलिटी हमने अपने आईपीओ के समय में प्रॉमिस किया था 2025 में चालू होगी, लेकिन हमने इसको प्रीपोन कर लिया और ये यूनिट हमारी हमने यहाँ पे रेडी करी है। तो हम कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करते नहीं है, तो प्राइमरली है हमारे अपने कैपेबिलिटी का ज्यादा सवाल आ जाता है कैपेसिटी से ज्यादा, बिकॉज कारण क्या है, लेटेस्ट आर्किटेक्चर की हमारे मदरबोर्ड जो है 18 से 24 लेयर के होते हैं और हमारे सर्वर्स काफी कॉम्प्लेक्स, बिल्कुल हम कम्पीट करते हैं सारे एमएनसीज जो भी प्रोवाइड करते हैं उनसे। तो बेसिकली पूरा सर्वर्स डिजाइन करना, उसको मैन्युफैक्चर करना, तो हमारे को उसके लिए कैपेबिलिटीज चाहिए होती हैं, उस एंगल से हमने किया है। लेकिन ऐसा कंपनी का हमारा मानना है कि हम करीब करीब 2000 करोड़ तक हमारा टर्नओवर हो जाए तो हमारे को और मतलब केपेक्स की ज्यादा जरूरत नहीं है other than the routine capex. तो ये फैसिलिटी हमारे को उसके लिए पूरी तरीके से सक्षम है हमारे को हेल्प करने के लिए।
All right mister Lodha sir, thank you so much हमारे साथ जुड़ने के लिए, इसने विस्तार से न सिर्फ अपने नतीजों पर हाईलाइट्स देने के लिए बल्कि आगे क्या कंपनी की योजना है ये भी बताने के लिए सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के उस पार भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।